नमस्कार मैं उजेब और आप देकर फ्राइम टीवी और वक्त हो गया है नैस्टनल बॉलटिंस का उतर प्रदेश के मुखे मंतरी योगी आधितनात को प्लैटफॉर्म एक्स पर पिछले दो दिनों से जान से मारने की धमकी दी जा रही है मुंबई में पकड़ी गई फातिमा खान के पोस्ट को अब गोरकपुर के रहने वाले युवक रियाजुल इहक अंसारी ने री पोस्ट कर दिया है इस मामले में अधिकारियों के निर्देश के बाद गोरकपुर पुलिस की साइबर सेल ने मामले की जास शुरू कर दी रवि पुलिस पोस्ट किया है इस में दावा ये किया गया कि अगर आदितनात दस दिनों में स्तीफा नहीं देते हैं तो उन्हें बाबा सिद्धी की तरह मार दिया जाएगा ये धमकी मुंबई पुलिस ट्रैफिक कंट्रोल रूम को एक अग्यात नंबर से बेजी गई फिलहाल पुलिस मामले की जाच में जूटी है प्रदान मंतरी नरेंद्र मोधी के मुख नयादीश डी वाई चंद्र चूड के घर जाने पर विपक्षी दलों और वकीलों के एक वर्ग ने सवाल उठाये थे जिनका जवाब देते हुए मुख नयादीश डी वाई चंद्र चूड नहीं ये कहा कि प्रदान मंतरी नरेंद्र मोधी गंपती पूजा के लिए मेरे घर आये थे इसमें कुछ भी गलत नहीं है क्योंकि समाजिक इस्तर पर नियाइपालिका और कारिपालिका से जुड़े व्यक्तियों के बीच निरंतर बैठके होती हैं इसके अलावा भी हम रा निरूप से जीवन और समाज से जुड़े मामलों पर बात होती है यूपी मदर्सा एक्ट के मामले में सुप्रीम कोट का बड़ा फैसला सुनाया गया है यूपी मदर्सा एक्ट को आसम वेधानिक घोशित करने के इलाहबाद हाई कोट के फैसले को सुप्रीम कोट ने रज कर दिया वही संबंद के खिलाफ दाखिल याचिकाओं पर सुप्रीम कोट ने आज फैसला सुनाया सुप्रीम कोट में जस्टिस डी वाई चंद्रचूड की अध्यक्षिता वाले बेंच ने सुनवाई की है जिसमें यूपी मदर्सा एक्ट पर इलाहाबाद कोट का फैसला र बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा हमने इतने मजबूत रोड बना कर दिये हैं कि एक भी गड़ा नहीं मिलेगा इसके अलावा नितिन गटकरी ने कॉंग्रेस पर भी सवाल उठाते हुए कहा कि कॉंग्रेस ने 60 साल में क्या किया उन्होंने अपने बयान में ये भी कहा कि कॉंग्रेस ने जनता को कुछ नहीं दिया केवल जाती वाती राजनीती की है कॉंग्रेस ने मुसल्मानों को अगर बीजेपी सत्ता में आई तो आपको कटवा देंगे जिहां ऐसी बाते मुसल्मानों से कहीं है कॉंग्रेस ने कॉंग्रेस जनता में हमारे खिलाफ ज सौरार प्रशाशन ने उनकी जान लेने की भी साज इश्रची है उनका कहना है कि मुझे यहां का प्रशाशन हरवाना चाहता था और ये किसके कहने पर किया गया है वो जाज का विशे है बतादे आपको कि अनिलविज अंबाला कैंट विधान सबा सीट से चुनाव लड़े थ कि अजया झाल पर के घज दो एक्षब से चुनाव लड़े ए वा इंदिए कि अनिलवाना चाहते शीन बाखका की कि अजया है बतादीज दो प्रशार का विज ने फुनाव लड़े गादिवम्यों आपका शीन